वो relation बहुत अच्छा चलता है जब दोनों के दिल में प्यार हो लेकिन बहुत बार प्यार में डोमेनिशन आ जाता है लड़कों को हमेशा अपनी दिमाग की सुननी चाहिए और लड़कियों को हमेशा अपनी दिल की लोग confuse तब होते हैं जब दिल और दिमाग दोनों सामने आ जाता है relation वो ही successful होता है जिसमें लड़की की बात चले अगर तुम लड़की की हर बात मान रहे हो तुम्हारा खुद का कोई decision नहीं है तो लड़की तुम्हें छोड कर किसे दमदार लड़की के पिछे चली जाएगी relation में बरावरी रखो और एक दूसरे से प्यार और इज़त रखो प्यार में request काम नहीं करती लोग जो कर रहे हैं उन्हें कहो ये अच्छा कर रहे हो वो तुम्हारी तारिफ सुनने के लिए और अच्छा काम करेगा देखो freedom में रहना सब का हक है लड़की अभी बंधनों से दूर freedom में रहना चाहती है इसलिए उन्हें पसंद नहीं होता कोई उनको तोके कभी किसी को ये मत कहना ये मत करो वो मत करो दिमाप को ना समझ में नहीं आती ही आप बच्चों को बोलो कि मत चलाओ देखना वो जादा चलाएंगे आप किसी को बोलो गाली मत देना तो देखना वो बहुत जादा गाली देगा जब उसे पता नहीं होगा तब भी वो गाली देगा जो जैसा है उसे वैसा ही रहने दो एक दूसरे को सुधानने की कोशिश बंद करो एक दूसरे को अपना वक्त दो देखना दोनों एक दूसरे के लिए बन जाएंगे एक दूसरे के अनुके पन के लिए एक दूसरे को पसंद करेंगे प्यार में हग जताओ कभी ये मत कहो, ये करोना पिलेज, वो तुम्हारी अपनी है, उस पर हग जता हूं कन्ट्रोल करने की कोशिश बंद करो, कभी किसी कन्ट्रोल करने की कोशिश मत करो पहले तो लड़की की खासियोतों के तारिप करो, गलतियों की तरफ ध्यान मत दो हम जिस पर ध्यान देते हैं वो बढ़ता जाता है तुम खासियतों की तरह ध्यान दो खासियते इतनी बढ़े जाएंगी कि तुम बुराईया और गल्तिया छोटी लगने लगेगी उसके लाइफ में इंट्रेस्ट लो लड़की अगर तुमसे कभी साज़ेशन मांगे तो उन्हें बहुत बड़ा साज़ेशन दो लड़की को आदत हो जाएगी तुमसे हर बात शेयर करने की और हर बात तुमसे फूच करने की घमंड को तारीव अगर आपका पार्टनर घमंडी है उन्हें हमेशा अपनी तारीव सुनना पसंद है तो आपके लिए अपने पार्टनर को करने का सबसे आसान तरीका यह है आपको बस उसके तारीव करनी है वो हमेशा के लिए आपकी सेबा में हाजिर हो जाएगा ऐसा ही करेगा जैसा आप चाहते हो उस लोग ऐसे होते हैं जिनको बहुत जादा घमंड होता है तो ऐसे लोग को कभी यह नहीं कहना कि तुम्हारी कोई बात गलत है ऐसा करने से वह अपसे दूर हो जाएंगे ऐसे लोग को अपमान कभी सैन नहीं होता तो मैं कहना चाहिए कि तुम्हारी कोई बात गलत हो ही नहीं सकती हमेशा उनकी तारीफ करते रहो क्योंकि ऐसे लोग उन्हें ही पसंद करते हैं जो उनकी तारीफ करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है मैं जादा से जादा इन्हों खुश करूँगा तो वो मेरी जादा से जादा तारीफ करेंगे पैसे का लालज दिखाओ अगर आपका पार्टन थोड़ा लालची है छोटे छोटे चीजों से ललचा जा सकता है और पैसे के मामले में थोड़ा ढीला है तो आपको उन्हों पैसा दिखाना पड़ेगा तो वो बार बार आपके पास खिचा चला आएगा आपने ऐसी बहुत स सिर्फ इतना दिखाना है कि आप कितनी शांदा लाइब जी रहे हैं वो आपके फीचे खीचे चले आएंगे इमोशनल अर्टचार करो लड़की की तारीप करो और साइशन दो फिर हग जाता हो इंसनल के दिमाग अईसे ही होता है जो उसकी तारीफ करता है जैसे आपके गली में एक अंकल होता है जो आप से पूछते हैं बेटा क्या कर रहे हो, कहा जा रहे हो अगर आप एक बार उनके सवाल का जवाब दे दिये तो वो आपको dominate करना शुरू कर देते हैं वो next time आपको बोलते बेटा यहां मत जाओ, वहां मत जाओ लोगों को खुट यह आदर डाल दो उनकी इतनी मददत करो कि कोई भी काम करने से पहले आपको ही याद करे फिर आप अपनी सर्विस की कोई भी किमत ले सकते हो, किसी भी तरह से उनको कंट्रूर कर सकते हो